हेलो फ्रेंड्स, Romanchak Tathya में आज आप सबको ये बताने जा रहे हैं कि घोड़े हमेशा खड़े होकर क्यों सोते हैं। आप सभी ने घोड़ों को तो देखा ही होगा। घोड़े को एक ताकतवर और फुर्तीला प्राणी माना जाता है और साथ ही घोड़े की दुनिया भर में कई प्रजातियां भी पाई जाती हैं। लेकिन घोड़े को लेकर एक बात आपने ज़रूर नोटिस की होगी कि घोड़े हमेशा खड़े रहते हैं और ये भी देखा होगा कि वो सोते नहीं हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि घोड़े कभी सोते नहीं हों। दुनिया में जितने भी पशु, पक्षी और प्राणी हैं, उनकी नींद उनकी आवश्यकता के अनुसार तय है। बता दें कि घोड़ा अत्यधिक ऊर्जा तथा ताकतवर प्राणी है। उसकी इसी ऊर्जा की वजह से उसे बहुत कम नींद की ज़रूरत होती है और घोड़ा दिन भर में सिर्फ 30 से 40 मिनट ही सोता है, क्योंकि इससे ज़्यादा नींद लेने की उसे ज़रूरत नहीं होती और वह ये थोड़ी सी नींद भी छोटे-छोटे टुकड़ों में लेता है। इसके अलावा घोड़ा हमेशा खड़ा रहता है और घोड़े के हमेशा खड़े रहने के पीछे कारण यही है कि घोड़ा हमेशा तैयार स्थिति में ही रहता है। इसके लिए घोड़े के पैरों की मांसपेशियां और उसकी शारीरिक बनावट भी काफ़ी कारगर साबित होती है। अब देखा जाए तो घोड़े के पैर एकदम चारपाई के जैसे होते हैं। ये बिल्कुल तने हुए होते हैं जो उसे हर परिस्थिति में मदद करते हैं और जब घोड़ा सोता है तब वो उसे गिरने नहीं देते हैं। जब घोड़ा खड़ा होकर सोता है तो उस समय पैरों की कोशिकाओं को एक तरह से आपस में खींचकर कड़क बना देती हैं और जो उसे नींद के दौरान गिरने से बचाती हैं। एक वक्त में कुछ मिनटों की नींद लेने पर पैर इतना तनाव भी आराम से झेल लेते हैं। इसके अलावा घोड़ा एक सजग प्राणी माना जाता है और अब अगर घोड़ा बैठ जाता है तो उसे सांस लेने में थोड़ी दिक्कत होती है और फिर वापस खड़े होने में भी दिक्कत होती है। तो इसी कारण वो अपनी देर तक खड़े रहने की क्षमता का ही ज़्यादा उपयोग करता है। ऐसा भी नहीं है कि घोड़ा कभी बैठता ना हो, लेकिन जब घोड़ा बैठता है तो वह बीमार या कमज़ोर होता है, तभी वह कुछ समय के लिए बैठता है। इसलिए माना जाता है कि घोड़ा जब तक खड़ा रहता है तो उसे घोड़े के स्वास्थ्य से जोड़कर देखा जाता है। इसके अलावा अगर घोड़ा बैठा रहेगा तो उसके फेफड़े सही से ऑक्सीजन नहीं ले पाएंगे और जो उसके लिए घातक साबित हो सकता है। और यही कारण है कि घोड़े का खड़ा रहना ही उसके लिए अच्छा होता है।